नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियों बात करने वाले हैं इन सभी डियोडेंट्स और सेंट्स के बारे में जिसमें ये जो तीन डियोडेंट्स हैं वो की डेनवर की तरफ से आने वाली हैं एक है एडिडास की तरफ से आने वाली, एक है फॉग और एक है पार्क एविन्यू और एक है कामसूत्र, तो दोस्तों इन सभी के बारे में मैं आपको हॉनेस्ट रिव्यू देने वाला हूँ, यह क्योंकि आपको पता है यार इतने बड़े बड़े ब्रेंड है, मुझे से छोटे यूट्यूबर को क्या ही स्पॉंसर करेंगे, तो यह हॉनेस्ट वीडियो होने वाला है, हॉनेस्ट रिव्यू होने वाला है, और जो लोगों को जरूरत क्या होती है, अभी मैं इनके अंदर इंग्रेडिन्स बताने लगू, तो उनकी आपको जरूरत होती नहीं है, क्योंकि आपको जरूरत है, सिर्फ की इनकी फ्रेग्रेंस कैसी है, कितनी देर तक यह टिकती है, और क्या इसकी प्राइज है, तीन चीज़े के बारे में ज़्यादा तर लोग डिसकस करते हैं, और ज़्यादा तर लोग जब खरीते हैं, तो इन तीन चीज़ों के बारे में ध्यान रखते हैं, तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ, इधर से पार्क एविन्यू की तरब से, तो दोस्तो यह पार्क एविन्यू की तरब से आने वाली, सिगनेचर कलेक्शन, डियोडरेंट रहे, तो दोस्तो यह काफी ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा बिकती है, लेकिन इसकी जो फ्रेग्रेंस है, वो बहुत अच्छी है, आने कि सॉफ्ट है, काफी ज़्यादा, लेकिन वो काफी लोगों को अच्छी लगती है, काफी लोगों को अच्छी नहीं लगती है, मुझे इसकी फ्रेग्रेंस मतलब ठीक ठाक लगती है, इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, और इतनी ज़्यादा भी बुरी नहीं लगती है, कि मैं इसका यूजी ना करूँ तो ये मेरे लिए एवरेज लगती है बात करें कि ये कितने देर तक टिकती है तो 3-4 कंटे के लगवाग ये टिक जाती है और बात करें प्राइस की तो दोस्तों मैंने काफी दिनों पहले खरे दी थी है तो प्राइस तो मैं शायद भूल गया दोस्तों 40 रुपे में इसाने लेकिन 190 रुपे के समतिंग ये मिल जाती है आपको सेकेंड नमर बात करें कामसुतर के बारे में तो दोस्तों ये सिरफ नाम की पर्फ्यूम है बाकी ये दोस्तों कोई जादा special work नहीं करती है मतलब इतना जादा अपनी बॉड़ी पर टिकती नहीं है मैंने शायद ये दो का कॉम्बो खरीता था क्योंकि जब मैं भी sorry डी मार्ट से गया था तो डी मार्ट से मैंने दो का कॉम्बो खरीता था तो प्राइज मैं आपको बता नहीं पाऊंगा कितने का लिए था और बाकी fragrance की बात करें तो fragrance अच्छी है लेकिन ज़्यादा देर तक हिष्टे नहीं करती है अब बात करते हैं इस डेनवर के बारे में तो इस चॉकलेट फ्लेवर है इसका यानि कि थोड़ी strong इसकी fragrance है जिस तरह कि चॉकलेट आप टेस्ट करते हैं तो उस तरह का इसका काफी ज़्यादा strong fragrance है ये रोयलोड के नाम से आती है और दो दूस्तों इसकी price बता दू तो 190-180 रुपे के संतिंग आपको किसी भी store पे आसानी से मिल जाएगी और इसकी बात करें कितनी देर तक टिकती है तो 4-5 घंटे तक आसानी से टिक जाती है और इसकी fragrance भी मस्त है strong है जिन लोगों को strong fragrance पसंद है वो इसका use कर सकते हो इसको use कर रहोगे लगबख एक महीने तो आसानी से चल जाती है एक डड़ महीने इसके बाद मैं बात करें यह Denver के बारे में तो दोस्तों आपने देख सकते हो यह दो है यह दो तो सिरफ आपको दिखाने के लिए मैंने रख रखें बाकी जाने मैंने कितना use करके फैक दिया है यह तो सिरफ प्रिव्यू बनाने के लिए मैंने रखे हुए है तो ये मेरा पर्सनल फेवरेट है काफी ज़्यादा बेस्ट सॉफ्ट इसकी फ्रेगरेंस है और वही 190-180 रुपए के सम्तिंग ये मिल जाती है अब दोस्तों हम देखोगे प्राइस डिफरेंस ये 2021 में ये थी ये 109 रुपए की और 2020 में ये 210 रुपए की हो गई sorry why mistake मैंने आपको और डेट बता दी बाकी इसकी फ्रेगरेंस अच्छी है 4-5 गंटे तक आपकी बोड़ी पर आसानी से टिक जाती है तो इसको रख देते हैं हम साइड में अब बात करते हैं इसके बारे में ये है फॉक्सेंट बहुत ही गजव इसकी फ्रेगरेंस है मस्त एकदम अब तो यार दोस्तो खतम हो चुकी है सारी ही पाकी क्योंकि मैंने सारी यूज कर ली है अब तो सारी ही खतम हो चुकी है अब तो कुछ भी नहीं बचा इन में बागी इसकी fragrance अच्छी है यार मस्त एकदम 309 में के something sorry यार 325 इसके उपर MRP है मैंने इसको लगबग 310 रुपे में हाँ 310 रुपे में लेकाया दोस्तों आप bargaining किया करो यार आप bargaining करोगे तो ही आपको दे देगा आप bargaining नहीं करते पर्फुम्स बगरा में और दोस्तों यह जो Adidas की है यह ऐसे तो यह Adidas की है लेकिन पता नहीं यार इसकी fragrance एतनी ज़्यादा टिकती नहीं है मैंने इसका यूज किया था बाकी क्या पता यह original है भी या नहीं तो उसके ओपर मुझे डाउट है क्योंकि Adidas brand काफी ज़्यादा famous है तो इसकी जो fragrance थी वो मतलब ठीक थी लेकिन 2-3 गंटे तक यह टिक पाती थी और बात करें price की तो यार मैंने इसको बहुत पहले खरीदा था आप इसकी date वगरा देख सकते हो क्योंकि यह लगबग मैंने 2017-18 में खरीदा था तो तब का मैंने रखा हुआ है आपके लिए वीडियो बनाने के लिए तो जश्ट दोसों मेरा जो रिब्यू है ओपिनियन है वो मैंने आपको बता दिया कितनी देर तक टेकती है कितनी देर तक नही बाकी वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना